हुए एक घटना के विवरण को चिट्ठी और पत्राचार के रूप में सब डिविजनल कोर्ट को लिखा है और बाद में 24 परगना के सब डिविजनल कोर्ट के अधिकारी ने, जुडिशियल ऑफिशियल ने उसी पत्र को अपने कमेंट्स के साथ हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास एक बहुत, मैं तो कहूँगा हिंदुस्तान के जुडिशियल इतिहास में ऐसा बहुत कम हुआ होगा कि इस प्रकार का कंप्लेंट राज्य सरकार के खिलाफ की गई है। आप देख सकते हैं कि जो सब डिविजनल कोर्ट है डायमंड हार्बर का, उसके जो जुडिशियल ऑफिसर है वो लिखते हैं कि चौ अभी रविवार को आठ तारीख को, आठ सितंबर को लगभग रात को एक बजे जो होम गार्ड होते हैं आवासीय परिसर के, जहाँ जजेस रहते हैं, उनके आवासीय परिसर के होम गार्ड ने आके वहाँ के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज को कहा कि दो लोग परिसर में घुस के आए हैं, पुलिस की साजिश से घुस के आए हैं और बिजली काटने की आपके घर की साजिश चल रही है, बिजली काटने के पश्चात आप लोगों के ऊपर हमला भी हो सकता है। जब रात के बारह एक बजे इस प्रकार की खबर आएगी तो स्वाभाविक है जजेस चिंतित होंगे। उन्होंने वहाँ के ऑफिसर इंचार्ज को, डायमंड हार्बर के ऑफिसर इंचार्ज को तलब करने की कोशिश की, मगर आधे घंटे तक ऑफिसर इंचार्ज नहीं आए। बड़े स्पष्ट रूप से इस चिट्ठी में बयां किया गया है और लिखा गया है कि जजेस बहुत घबराए हुए थे, कहीं ना कहीं जो दो मिसक्रिएंट थे, कोट अनकोट मिसक्रिएंट शब्द का इस्तेमाल किया गया है, एक पुलिस अधिकारी का नाम और मोबाइल नंबर भी लिया गया है, नाम उसका कुमारेश दास है, मोबाइल नंबर मैं यहाँ डिस्क्लोज करूँगा नहीं, मगर नाम और मोबाइल नंबर लिखा गया है। जजेस ने लिखा है कि यह पुलिस अधिकारी उन दो मिसक्रिएंट को लेकर आया था, उन दो बदमाशों को लेकर आया था और उसे निर्देशित किया गया था लोकल डायमंड हार्बर के थाने से कि आप इन दोनों को गुपचुप आवासीय परिसर में, जजेस के आवासीय परिसर में प्रवेश करवा दीजिए बिना इनके नाम को रजिस्टर करवाए, ताकि ये जाके हमारी बिजली काट सके और बदमाशी कर सके, हमें मार सके। They were trying to instill fear into the judiciary. This is what is written in the letter. Judiciary के अंदर न्यायाधीश, जो न्याय प्रक्रिया है और न्यायाधीशों के अंदर एक डर के भावना को उत्पन्न करने की चेष्टा इस कारण से दो लोगों को भेजा गया था और पुलिस अधिकारियों ने भेजा था। एक का तो नाम भी दिया गया है, दूसरे का नाम नहीं दिया गया है। सीसीटीवी में सभी लोग स्पष्ट रूप से देख रहे हैं। आखिर ये हुआ क्यों? जजेस को क्यों डराया जा रहा है? ये जो आरजी कर मेडिकल कॉलेज में अभी जघन्य अपराध हुआ है एक बिटिया को लेकर, एक डॉक्टर को लेकर, उसके पश्चात जो लोग स्ट्राइक प्रोटेस्ट कर रहे हैं, डॉक्टर कर रहे हैं।
तो देखिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता sambit patra को सुन रहे थे आप। निशाना साधा जा रहा था, पलटवार किया जा रहा था। जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गणेश पूजन के लिए गए और उसके बाद सियासत तेज हुई है, विपक्ष ने सवाल उठाए गणेश पूजा को लेकर। अब भारतीय जनता पार्टी जो है पलटवार कर रही है विपक्ष के आरोपों पर। और देखिए, साथ साथ कहा जा रहा है कि मनमोहन सिंह की इफ्तार पार्टी में सीजेआई जाते थे, तब किसी ने कुछ नहीं कहा, और अब अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गणेश पूजन के लिए जा रहे हैं तो इस पर राजनीति हो रही है, बेवजह की बयानबाजी हो रही है।
तो देखिए, इफ्तार पार्टी वर्सेस गणेश पूजा, इसको रुख दे दिया गया है। फिलहाल विपक्ष ने सवाल उठाए प्रधानमंत्री के सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के आवास पर बप्पा की पूजा में शामिल होने को लेकर।
से तारीख पर तारीख हो रही है, एक एक गैर कानूनी सरकार चल रही है। एनसीपी और शिवसेना जैसी पार्टी को जिस तरह से तोड़ा है, हाँ, उनके सामने ये भी गलत है। हमें न्याय नहीं मिल रहा है। प्रधानमंत्री खुद महाराष्ट्र के गैर कानूनी सरकार में इंटरेस्ट ले रहे हैं बचाने के लिए, और न्याय देने का जिम्मा जिस न्यायाधीश जी के ऊपर है, उनके साथ उनका इस प्रकार का जो दोस्ताना और रिश्ता है, तो महाराष्ट्र के मन में कल एक शंका आ गई कि हमें न्याय मिलेगा ऐसा लगता नहीं। इसलिए मुझे लगता है एक, एक परंपरा है कि ऐसे केस में अगर कोई पार्टी होती है और वो न्यायाधीश महाराज जस्टिस का कोई रिलेशन दिखता है तो उस मुकदमे से अपने आप को अलग कर लेती है। तो चंद्रचूड़ साहब ने मुझे लगता है अपने आप को इस आ, केस से अलग करना चाहिए।
तो देखिए, BJP का कहना है कि सीजेआई के पद को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, आस्था को लेकर भी राजनीति की जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप सुन रहे थे और कहा उन्होंने कि मनमोहन सिंह की इफ्तार पार्टी में सीजेआई जाते थे, कहीं ना कहीं कांग्रेस को हमेशा से दिक्कत रही है हिंदू त्योहारों से और इसीलिए राजनीति की जा रही है। आस्था के पद पर विपक्ष जिस तरह से राजनीति कर रहा है वो ठीक नहीं है। और sambit patra की तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है सुन लेते हैं एक बार।
1900 परिवार आ गए हैं और इतना बड़ा एक अवैध मस्जिद बन के खड़ा हो गया है। ये खुद अनिरुद्ध सिंह जो उनके मंत्री है, उन्होंने कहा अनिरुद्ध सिंह जी के खिलाफ कांग्रेस ने ही मोर्चा खोल दिया है। उनके बाकी मंत्री अब अनिरुद्ध सिंह जी के खिलाफ बोल रहे हैं।